हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia 2.3 Android वाइल फोन में आप जो है Tap to Wake सेटिंग को Enable कैसे कर सकते हैं यानि की On कैसे कर सकते हैं और ये Tap to Wake सेटिंग जो है Enable होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जांकारी देने वालों तो चलिए आपर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में Setting पेज आपको ओपन करना है यानि कि आपकी Setting Enable हो जाती है ठीक है Tap to Wake अभी Tap to Wake Setting Enable होने के बाद ये Setting कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ तो जब भी आपके mobile phone की Screen Off होगी ठीक है और आप अपने mobile phone की Screen पे Double Tap करेंगे यानि कि दो बार लगातार दबाएंगे तो इससे होगा क्या देखिए आपके mobile phone की Screen On हो जाती है ठीक है Double Tap करने से तो इस Tap to Wake Setting जो है Enable करने के बाद ये कुछ इस तरीके से Setting काम करती है आपके phone में ठीक है Setting Page में सबसे उपर आपको ये Search Setting का Option मिलेगा Search Setting पर आपको इससे Select करना है और यहाँ पर आपको Search बार में टाइप करना है Tap to Wake जो Setting का Name है वो आपको पूरा यहाँ पर टाइप कर देना है Tap to Wake तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ ये देखिए तो नीचे की साइड ये Option श जो नहीं होगा ठीक है तो Spelling Mistake नहीं करने है इस बात का ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते है जब यह Option शो हो जाता है नीचे तो इससे आपको Select करना है इससे होता क्या है आपका मुवाइल फोन आपको डिरेक्ली सेटिंग पीज में लेकर आजाता है